हेलो दोस्तों, मैं विनोद। मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि पासपोर्ट एप्लीकेशन स्टेटस किस तरह से चेक करेंगे। अगर आप नया या रीइशूड करने के लिए पासपोर्ट दिए हैं, अप्लाई किए हैं, तो आप चेक कर सकते हैं कि आपका पासपोर्ट का स्टेटस क्या है, एप्लीकेशन का स्टेटस क्या है। अगर आप भी अपना पासपोर्ट का एप्लीकेशन स्टेटस देखना चाहते हैं तो ये वीडियो को आप ज़रूर देखें, जिससे कि आप खुद ही घर बैठे अपने मोबाइल या कंप्यूटर से अपना एप्लीकेशन का स्टेटस, पासपोर्ट का एप्लीकेशन का स्टेटस आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं किस तरह से आप पासपोर्ट का एप्लीकेशन स्टेटस चेक करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले आप अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूं। तो चलिए जानते हैं किस तरह से आप अपना पासपोर्ट का एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करेंगे। सबसे पहले आप अपना फ़ोन या कंप्यूटर का गूगल का होम पेज खोल लीजिए। गूगल का होम पेज खोलने के बाद आपको टाइप करना है पासपोर्ट इंडिया। क्या टाइप करना है? पासपोर्ट इंडिया आप टाइप कीजिए। टाइप करने के बाद आप सर्च कीजिए पासपोर्ट इंडिया करके आप सर्च कीजिए। सर्च करते ही आप देख सकते हैं passport seva home Indian passport. ऊपर में देखिए passport India dot gov dot in है। आप इसको passport seva होम पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही ये आपको passport seva का ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चला जाएगा। आप देख सकते हैं ये passport seva का ऑफिशियल वेबसाइट है, passport seva. और देखिए ये कोविड नाइन्टीन का एडवाइजरी है, ये पढ़ लीजिए। कोविड नाइन्टीन का लेकर एडवाइजरी दिया गया है कि उसके बाद ये क्रॉस कर दीजिए। उसके बाद आपको करना क्या है कि देख सकते हैं कि ये आपका डैशबोर्ड दिखा रहा है। डैशबोर्ड पर यहाँ देखिए ऊपर में आपका लेफ्ट साइड में दिखा रहा है आपका new and user, existing user login, check appointment ability. उसके बाद देखिए दिया है track application status. Track application status पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए आपके पास एक फॉर्म आ जाएगा छोटा सा, track application status, select application type. और यहाँ से आप सेलेक्ट कीजिए किस तरह का आप एप्लीकेशन दिए हैं, पासपोर्ट या पीसीसी, आईसी। ये पीसीसी मतलब पासपोर्ट का मैं बता रहा हूँ, तो ये पासपोर्ट यहाँ से चूज कर लीजिए। पहला पासपोर्ट करने के बाद फाइल नंबर, आपका फाइल नंबर जो है वो फाइल नंबर यहाँ डालिए। उसके बाद आपको यहाँ डालना है date of birth. Date of birth यहाँ से देखिए चूज कर लीजिए। आपका जो डेट ऑफ बर्थ है यहाँ टिप क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही एक पास कैलेंडर खुल जाएगा। यहाँ से ईयर चूज कर लीजिए, ये मंथ चूज कर लीजिए जो है, और उसके बाद जो डेट है वो डेट डाल के आप उसके बाद ट्रैक स्टेटस पर क्लिक कीजिए। ट्रैक स्टेटस पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं आपका एप्लीकेशन का स्टेटस।
आपका पासपोर्ट का एप्लीकेशन का सारे स्टेटस आपको यहाँ शो कर देगा। तो दोस्तों, आज आप जानें किस तरह से आप एप्लीकेशन स्टेटस पासपोर्ट का चेक करेंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।